कि 70 साल में इन्होंने बरबाद किया है पंजाग को, 75 साल में बरबाद किया है, एक एक करके एक करके समस्याओं का समधान कर रहे हैं, सारी समस्याओं का समधान होगा, टाइम लगेगा, लेकिन थोड़ा सा धहरे रखना पड़ता है नमस्कार आप देख रहे हैं, नेक्स्ट नाई नियोस पॉलिटकल बाइट और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंग्ग, एक तरफ सियासी बवाल मचुराएं तो दूसरी तरफ अरविंद केज़िवाल की मुश्किले कम नहीं हो ड़ी है, लगतार CBIED की कारवाई उन पर और उ एक बड़ा बयान जारी किया है बीज़िपी के खिलाव, क्या कुछ के रहे हैं अरविंद केज़िवाल, जरा सुनिए दोस्तों, एक साल पहले आप लोगों ने जम के वोट दिया थाम लोगों को 117 में से 92 सीट दी थी अपने प्यारे छोटे भाई, अपने प्यारे बेटे भगवन्तमान को आपने पंजाब को मुख्य मंत्री बनाएं हमने आपके सामने कई वादे किये थे पिछले एक साल में एके करके, एके करके हमने अपने वादे अपनी गारंटी पूरी करनी चालू कर दिये कई लोग हमारे पास आते हैं कहते हैं आपको राजनीती करनी नहीं आती इतनी जल्दी वादे और गारंटी पूरी नहीं की जाती वादे और गारंटी तो आखरी साल में पूरी करते हैं जनता भूल जाएगी हम उनको कहते हैं हम यहां राजनीती करने नहीं आए किस किस का बिजली बिल जीरो हो गया जड़ा हाथ खड़ा करके बता दू सब के बिजली बिल जीरो हो गए सब के सब के बिजली बिल जीरो हो गए लोगों को यकीन नी था जब पिछली बार चुनाव के पहले मैं और भगवंतमान जगे जगे जाके कहते थे हम आपके बिजली बिल जीरो कर देंगे तो उदर से कॉंग्रेस वाले कहते थे जूट बोल रहे है पंजाब का बजट तो घाटे में चल रहा है पंजाब के उपर तो इतना कर जाए अकाली दल वाले बीजेपी वाले कहते थे जूट बोल रहे है पंजाब के उपर तो इतना करजा है पंजाब का बज़ट तो घाटे में चल रहा है सरकार बनने के तीन महीने के अंदर हमने आपके बिजली के बिल जीरो कर दिये पूरे पंजाब के और मेरे बगल में अभी छीमा साब बैठे थे हमारे वित्त मंत्री, फिनांस मिनिस्टर, खजाना मंत्री वो मेरे को बता रहे थे पिछले एक साल में जितने हेड हैं, जितने मद हर हेड के अंदर खूब पैसा आ रहा है हर हेड के अंदर खूब पैसा आ रहा है कैसे पैसा आ रहा है? ये पैसा तो पहले भी था, अभी कोई नया पैसा थोड़ी आ रहा है, ये सारा का सारा पैसा पहले उनकी जेब में जाता था, ये सारा का सारा पैसा पहले उनकी पार्टियों के नेताओं के स्विस बैंकों के अकाउंट में जाता था, अब ये सारा पैसा पंजाब के खजाने में जाने लगा है अब इस पैसे से आपके बिजली के बिल जीरो होने लगें कोई भगवंतमान अपने घर से तो पैसे दे नहीं रहे केजरी वाल अपने घर से तो पैसे दे नहीं रहे आपी का पैसा है आपी टैक्स देते थे पहले भी टैक्स देते थे अब भी टैक्स दे र गी है मेरे को बताया गया जलंदर जलंदर के अंदर 38 महला क्लिनिक बन गए 38 38 महला क्लिनिक बन गए और अभी कई सारे महला क्लिनिक बनके तयार हैं कोड लग गया कोड लगने की वज़े से चालूनी हुए इन सारे महला क्लिनिक के अंदर पूरा इलाज फ्री दवाईयां फ् टेस्ट फ्री आप बस अंदर जाओ अपनी बिमारी बताओ सब कुछ फ्री है एर कंडिशन महला क्लेनिक कभी देखी थी ऐसी सरकार पहली बार ऐसी सरकार आई है जो सीधे जनता के लिए काम कर रही है हमने तो कहा था पाँ साल में करके दिखाएंगे अबिसे कितने सारे काम शुरू हो गए अबिजैसे मान साही ने बताया 28,000 बच्चों को सरकारी नौकरी दे चुके हैं 28,000 बच्चों को और अभी आने वाले सालों के अंदर कई लाख बच्चों को सरकारी और प्राइवेट नौकरी देने का पूरा इंतिजाम किया हुआ है कितने बच्चों को 25,000 से जादा बच्चों को पका कर चुके जो कच्चे एंप्लॉई होते थे पहले पंजाब के अंदर बच्चे टंकियों पे चड़े रहते थे अब कहीं सुनने को नहीं मिलता कोई बच्चे टंकियों के उपर चड़े हुआ है सारे बच्चों को एक एक करके एक एक करके सब बच्चों की नौकरी पकी करते जा रहे हैं अभी जैसे मान साब ने बताया जलंदर की एक एक समस्या इनकी उंगलियों के उपर है जितनी समस्याँ हैं जलंदर की सारी समस्याँ दूर करेंगे जलंदर में कोई बड़ा स्पताल नहीं है सरकारी बड़ा अस्पताल, PGI के जैसा बड़ा अस्पताल बनाये जाएगा जलंदर के अंदर ताकि आपको दूर ना जाना पड़े अगर आपकी कोई दिक्कत हो जितने कूडे के पहाड हैं, ये कूडे के पहाडों की सारी सफाई दिल्ली के अंदर आपके और आपके जलंदर के पहाड हम खतम कर देंगे आज जब मैं आरा था मेरे को कई लोगों ने परचियां दी बोले जी जलंदर केंप में दीपनगर रोड खराब है, आदमपुर में में रोड खराब है जलंदर वेस्ट में स्मार्ट सिटी रोड खराब है और भी बहुत सारी होंगी सारी सड़के बनवा देंगे भगवनतमान पे भरोसा रखना एक एक सड़क आपकी बनवा देंगे ताइम लगेगा अभी कई सारे उद्योगपती भी मिलने आये थे उनको भी हमने कहा कि 70 साल में इन्होंने बरबाद किया है पंजाब को 75 साल में बरबाद किया है एक एक करके समस्याओं का समधान कर रहे हैं सारी समस्याओं का समधान होगा टाइम लगेगा हमने माफिया राज खतम किया सबसे ज़्यादा दिक्कता ही रेता माफिया खतम करने में इतना कड़क माफिया था रेता माफिया बीच में जब खतम किया पूरे पंजाब के अंदर रेता के दाम बढ़ गए इतने ज़्यादा दाम बढ़ गए लेकिन थोड़ा सा धैरे रखना पड़ता है अब देखो रेता सस्ता मिलने लग गया नहीं मिलने लग गया ऐसे ही टाइम लगेगा सारी समस्याओं का हल निकलेगा EKKK समस्या का हल निकलेगा SC scholarship पिछली सरकार के अंदर कई सालों तक SC scholarship खा गई ये लोग जिस मंत्री ने आपके scholarship आपके बच्चों की scholarship खाई थी उसको collar से पकड़ के मान साब ने जेल के अंदर भेज दिया अब आपके बच्चों को scholarship मिलने लगी है मुझे पता चला है कुछ बच्चों को अभी भी पेंडिंग है लेकिन अगले कुछ दिनों के अंदर जो पेंडिंग स्कॉलर्शिप है वो भी सारी मिल जाएगी नीले कार्ड वालों को थोड़ी सी दिक्कते आ रही है नीले कार्ड में कुछ लोगों के शायद गल्ती से कार्ड कट गए है एक एक गरीब आदमी को राशन दिलाएंगे किसी भी गरीब आदमी का हक नहीं मरने देंगे अगर कुछ गड़बड हुई है कुछ गल्ती हुई है उसको ठीक करेंगे बिल्कुल चिंता मत करना गरीबों के साथ खडी हमारी सरकार किसी भी हालत में किसी भी गरीब का हक नहीं मरने देंगे पिछले साथ साल से जलंदर के अंदर कॉंग्रेस का M.P. साथ साल से आप लोगों ने कॉंग्रेस वालों को वोट दिया क्या मिला आपको कुछ दिया कॉंग्रेस ने आपको कुछ नहीं दिया आपने अपना प्यार देने में कोई कसर नी छोड़ी एक बार हमें भी दे के देख लो पिछली साल आपने पंजाब हमारे हवाले किया इतना अच्छा काम कर रहे हैं हम लोग इतना ही मांदारी से काम कर रहे हैं एक बार जलंदर के जलंदर वाले भी हमारे उपर भरोसा करके देखो कॉंग्रेस की जगह इस बार हमें वोट दे के देखो एक मोका दे के देखो और दूसरी बात अगर आप कॉंग्रेस को वोट दोगे क्या फाइदा होगा पंजाब में तो हमारी सरकार है काम तो हम नहीं कराने है काम कराने के लिए तो हमारे पास ही आना है कांग्रेस वाले को वोट दे दोगे वो लड़ाई करेगा रोज तू-तू में मैं करेगा तो लड़ाई करनी है तो उनको वोट दे देना अपने सारे काम कराने हैं सड़के बनवानी हैं कोड़े के पहाड ठीक कराने हैं सारे काम कराने हैं तो एक बार एक मौका इस बार आम आदमी पार्टी को देके देखो जाडू का बटन दबा देना फिर से मैं आपको गारंटी दे के जा रहा हूँ जितने आपके जलंदर के काम है सारे काम बामान साब आपके सारे काम पूरे करेंगे अर्विन केजिवार के बयान के बाद बवाल मचना तो लाजमी था और ये बवाल इसकदर मचना आए कि बीजेपी अब अपनी तरफ से कुछ भी कहने से चूप नहीं रही है फिलार इस खास रिपोर्ट हम बस इतना ही तेश दुनिया के तवाम बड़ी ख़वरों के लिए देख तुरे नेक्स नाई नियोज पॉलिटकल बाई